हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, क्या आपको कभी कोई ऐसा मिला है जो कहे बस मेरे पास बहुत पैसा है, अब और नहीं चाहिए? नहीं ना? हम में से कई लोग ऐसे हैं जो ये मानते हैं कि मनी कैन बाय हैप्पीनेस. इसे कहते हैं पर्सन मनी हैप्पीनेस सिंड्रोम। ऐसा नहीं है कि पैसे से हमें खुशी नहीं मिलती, लेकिन इस सोच में हम इतना डूब जाते हैं कि हमारी खुशी के मायने ही बदल जाते हैं। कुछ ऐसा ही हुआ आर्थर मिलर के नॉवल में सेल्समैन विली लॉमन के साथ, जो MEG 6 का काफ़ी इंपॉर्टेंट नॉवल है। दोस्तों, मैं हूं Monica and welcome back to my channel Study Villa. इस चैनल पर आपको इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मिलती रहेंगी ताकि आपकी एग्जाम्स की तैयारी अच्छे से हो सके। तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को टैप करना ना भूलें ताकि चैनल में आने वाले वीडियो से आप जुड़े रहें। आज की वीडियो का टॉपिक मुझे मेरे लवली सब्सक्राइबर ने सजेस्ट किया है। Thanks guys for motivation. आप चाहें तो इसी तरह और भी टॉपिक सजेस्ट कर सकते हैं। आज के वीडियो में आप जानेंगे about the author, summary, characters, themes and much more. So watch it till the end. Let's begin. Guys, Death of Salesman एक स्टेज प्ले है जिसे अमेरिकन राइटर आर्थर मिलर ने लिखा है। वे एक प्ले राइटर होने के अलावा एसेइस्ट एंड स्क्रीन राइटर भी थे। मिलर ने कई प्लेस लिखे हैं जिनमें से All My Son, Crucible, A View from Bridge काफ़ी पॉपुलर हुए। इन्हें कई बड़े अवार्ड्स भी मिले हैं जैसे Pulitzer Prize for drama and Jerusalem Prize. Hollywood actress and pop icon Marilyn Monroe इनकी वाइफ रही थी। मिलर एक पॉपुलर पब्लिक फिगर थे। इन्होंने प्रोफेसर केनेथ रो से ट्रेनिंग ली थी जिनके साथ इनकी बहुत अच्छी बॉन्डिंग थी। इन्होंने कई रेडियो प्लेस भी लिखे हैं जिन्हें सीबीएस रेडियो पर ब्रॉडकास्ट किया गया। Death of Salesman is a play with two acts and a requiem यानी शोक सभा, जिसे कि आर्थर मिलर ने 1949 में पब्लिश करवाया और इसी के लिए उन्हें पुलित्जर प्राइज भी मिला। ये कहानी है एक बूढ़े सेल्समैन विली लोमन की जिसने अपनी लाइफ ही बेच दी to pursue his American dream. American dream एक बिलीफ है by which America gives equal opportunity to all its citizens ताकि वो सक्सेसफुल या रिच बन सकें through hard work and dedication. Death of Salesman इसी इशू को एड्रेस करती है, साथ ही इस ड्रीम में किस तरह कैरेक्टर्स अपनी रियलिटी और आइडेंटिटी को भूल जाते हैं ये भी देखने को मिलता है। इस हद तक कि विली और उसके बड़े बेटे बिफ, जो कि एक स्कूल ड्रॉप आउट है, उनमें आर्ग्यूमेंट्स हो जाते हैं और अंत में विली सुसाइड कर लेता है इस होप में कि उसकी फैमिली उसकी लाइफ इंश्योरेंस मनी से अपने ड्रीम्स पूरे कर पाएगी। जानते हैं नॉवल के कैरेक्टर्स के बारे में। कहानी का प्रोटैगनिस्ट है Willy Loman, 63 year old insecure salesman जो कि बेचने के लिए ट्रैवल करता है। वह कुछ ज़्यादा पैसे नहीं कमा पाता। He is chasing American dream to become successful and well liked. उसका माइंड स्ट्रेस में है, वो पास्ट और प्रेजेंट में उलझा रहता है। विली की वाइफ है लिंडा, जो कि स्ट्रगल कर रही है to keep her family happy. Couple के दो बेटे हैं, बड़ा बिफ जो कि 34 वर्ष का है। He wants to work in farms against his father's wish. Biff school time में फुटबॉल प्लेयर था मगर पढ़ाई में अच्छा नहीं था। He dropped out of school.
विली और लिंडा का छोटा बेटा है Happy. He is thirty two year old और वो अपने आप से कुछ ज़्यादा ही प्यार करता है। He is a womanizer and has many affairs पर वो अपने फादर को आइडियलाइज करता है। हालाँकि प्रेजेंट में वो एक असिस्टेंट का असिस्टेंट है। इनके अलावा नॉवल में कुछ और कैरेक्टर्स हैं, जैसे कि विली का नेबर चार्ली और उसका बेटा बर्नार्ड। चार्ली विली को पैसे उधार देता है, वहीं बर्नार्ड काफ़ी इंटेलिजेंट बॉय है। प्ले में विली के भाई अंकल बेन की भी अपेयरेंस है, जो कई सालों पहले अफ्रीका चला गया for business and became successful. अब जानते हैं plot summary. Death of Salesman two acts का प्ले है विद अ रिक्विम। कहानी विली लॉमन के लास्ट 24 आवर्स को दर्शाती है। कहानी की सेटिंग न्यूयॉर्क में ड्यूरिंग 1940s में रखी गई है। प्ले की शुरुआत में विली लॉमन थका हुआ बिजनेस ट्रिप से घर लौटता है और वो कई बार अपनी कार क्रैश कर चुका है। तो उसकी वाइफ लिंडा उसे ट्रैवल ना करके सिटी ऑफिस में ही जॉब शिफ्ट करने को कहती है। तभी उसके दो बेटे आते हैं, बड़ा बिफ जो कि वेस्ट से फार्म में काम करके लौटा है और दूसरा हैप्पी। कहानी कई बार फ्लैशबैक में जाती है। मिलर समय के बदलाव को दिखाना चाहते थे तो उन्होंने फ्लैशबैक्स के ज़रिए दिखाया। विली को पास्ट की इल्यूजन्स दिखती हैं कि किस तरह उसके बेटे उससे बचपन में कितना प्यार करते थे। पास्ट में उसका एक अफेयर भी था। विली को अपना भाई बेन भी दिखता है जो कि अफ्रीका चला गया था and he became successful and rich. Ben की तस्वीरें विली को याद दिलाती रहती हैं कि उसकी लाइफ में फेलियर है और उसे कुछ करना है। बातों में लिंडा अपने पति की बिगड़ती स्टेट ऑफ माइंड के बारे में अपने बेटों को बताती है। लिंडा को शक है कि विली सुसाइड करना चाहता है क्योंकि उसे एक रबर ट्यूब मिली थी जिससे विली खुद को मारना चाहता था। वो अपने बच्चों से पिता से अच्छे रिलेशंस बनाने की रिक्वेस्ट करती है। तभी विली एंटर करता है और फैमिली में बिफ के फ्यूचर की डिस्कशन शुरू हो जाती है, जिसमें बिफ अपने प्रीवियस एम्प्लॉयर को बिजनेस प्रपोजल देने वाला है। इसी दौरान विली को नजर आती है पास्ट की इल्यूजन कि बर्नार्ड उसे बिफ के मैथ्स में फेल होने के बारे में बता रहा है, पर विली बर्नार्ड को इग्नोर करता है। पास्ट की इल्यूजन्स में बिफ अपने पिता को किसी और वुमन के साथ देख लेता है, जिसकी वजह से बिफ का उसके पिता के साथ रिश्ता हमेशा के लिए बदल जाता है। प्रेजेंट में विली अपने बॉस हॉवर्ड से जॉब शिफ्टिंग की रिक्वेस्ट करता है, पर जॉब से उसे निकाल दिया जाता है। बिफ का प्रीवियस एम्प्लॉयर भी उसे पहचानने से मना कर देता है और हैप्पी और बिफ ये बात बताने के लिए विली को रेस्टोरेंट में मिलते हैं। बिफ और विली की आर्ग्यूमेंट हो जाती है और हैप्पी और बिफ विली को अकेला छोड़कर गर्ल्स के साथ चले जाते हैं। बिफ की आर्ग्यूमेंट से ये पता चलता है कि वह अब अपने पिता को एडमायर नहीं करता। विली घर लौटता है दुखी और डिस्कनेक्टेड फ्रॉम रियलिटी। वो अपने बैकयार्ड में सीड्स बोने लगता है और साथ ही इमेजिनरी बात करने लगता है अपने ब्रदर बेन से, जो विली को इंश्योरेंस पॉलिसी के बारे में बताता है। बिफ घर लौटकर फिर से विली से कॉन्फ्रंट करता है और रोता हुआ सोने चला जाता है।
विली अपने बेटे की डिसअपॉइंटमेंट देखकर अपना प्लान डिसाइड करता है और उस रात जब सारी फैमिली सोने चली जाती है, विली इंटेंशनली अपनी कार का एक्सीडेंट करता है विच किल्स हिम। प्ले में शोक सभा होती है जहां चार्ली, बर्नार्ड, लिंडा, हैप्पी और बिफ के अलावा कोई नहीं पहुंचता। बिफ को लगता है उसके पिता के ड्रीम्स गलत थे, पर हैप्पी अब भी रियलिटी नहीं समझ पाता। वहीं लिंडा को लगता है फैमिली फाइनेंशियली फ्री हो गई है तो विली को ऐसा कुछ नहीं करना चाहिए था। तो ये थी प्लॉट समरी। अब देखते हैं कुछ थीम्स के बारे में। Death of Salesman is best known for its themes. Play की मेजर थीम है अमेरिकन ड्रीम एंड डिसइल्यूजनमेंट, यानी अमेरिकन ड्रीम के बारे में गलत फहमियाँ। विली को लगता है कि अमेरिकन ड्रीम का मतलब है money and recognition from society. वो अपनी वर्थ नहीं समझ पा रहा और गलत फहमियों में जी रहा है। नॉवल में इल्यूजन वर्सेस रियलिटी की थीम नज़र आती है। प्ले का फ्लैशबैक में जाना रीडर्स को कंफ्यूज करता है, जिससे कैरेक्टर के माइंड की कंफ्यूजन का पता चलता है। कैरेक्टर्स रियलिटी से परे कुछ और दिखा रहे हैं। विली झूठी सेल्स अर्निंग दिखाता है। प्ले के क्लाइमैक्स में बिफ विली को फोनी बुलाता है, यानी बनावटी। पूरी लोमन फैमिली ट्रुथ को एक्सेप्ट नहीं करती और प्रिटेंड करती रहती है। प्ले में धोखा या बिट्रायल की थीम है। बेन और विली को उनके पिता ने छोड़ दिया था। इसी तरह विली भी अपनी फैमिली को छोड़कर चला जाता है। विली लिंडा को भी बिट्रे करता है। Another important theme of the novel is nature versus man made environment. Willie जहां सक्सेसफुल सेल्समैन बनना चाहता है, वहीं सीक्रेटली वो नेचर लवर भी है। जब विली सबसे ज़्यादा दुखी होता है तो वो नेचर की लैब में आता है, पर वो यही मानता है कि success man made city life में है। बिफ भी नेचर लवर है, वो फार्म में काम करना चाहता है, पर उस पर अमेरिकन ड्रीम थोप दिया जाता है। प्ले में कुछ सिंबल्स हैं जो थीम को दर्शाते हैं, जैसे कि स्टॉकिंग्स जो विली लोमन के बिट्रायल को दिखाता है। मिलर ने स्टॉकिंग्स जो उस टाइम पर काफ़ी एक्सपेंसिव थी उनके ही साथ ये दिखाया है कि किस तरह विली एक्सपेंसिव चीज़ अपनी वाइफ को नहीं बल्कि दूसरी औरत को देता है। वुमन की प्रेज विली को सक्सेस की इल्यूजन में रखती है। इसी तरह सीड्स विली लोमन की नेचर लॉन्गिंग को दिखाते हैं। His desire to plant seeds to grow is healthy but unplanned. It is his last attempt to do something fruitful. Play flute की धुन से शुरू और एंड होता है, which is an important symbol. Flute की धुन से ऑडियंस को विली के पास्ट और प्रेजेंट से कनेक्ट किया गया है। गाइज, नॉवल का एक इंपॉर्टेंट कोट है, the grass don't grow any more, you cannot raise a carrot in the backyard. इस कोट में विली की टेंशन का पता चलता है। विली की डिल्यूजन उसे प्लांट करने को कहती है, पर उसे पता है कि वहाँ लाइट कम है और कुछ ग्रो नहीं हो पाएगा। It is a metaphor of American dream and his family. तो ये थी complete detail of the novel. I hope video आपके काम आए। Don't forget to give your feedback. Thank you and see you in the next video.